हेलो फ्रेंड आप सभी का मैंठे चैनल पर बहुत स्वागत हैं मैं आप लोगों को आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताने जा रही हूं जो कि सभी लोगों को पता होना चाहिए हमारी बॉडी के कुछ इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में जैसे मैं बी- फक्रίशं करते हैं तो वाइटर साइन में क्या होता है कि एक ट्रूटीन पार्ट ओफ कंपलेट फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं जिसमें हमारा ब्रेशरी oxygen साथ। आगया फिर हमारा ऍसब को सब्सक्राइब नार्मल ठर्म है जिसके बारे में सब को जानकारी होनी चाहिए कि नॉर्मल कितना होता है क्या तो टेंप्रीचर जो है उसके बारे में मैं बताओं तो टेंप्रेचर हमारा नॉर्मल कितना होना चाहिए 37 दीग्री सेल्सिएस या फिर 98.4 Fahrenheit जो पॉल्ष है वह हमारा 60-100 बीट्स पर मिनट होना चाहिए ठीक है होना चाहिए और हमारा होना चाहिए यह सब कुछ नॉर्मल टर्म है जिसके बारे में सभी को जानकारी होनी चाहिए तो अब में अब ने कुछ के बारे में बता देती हूं क्या होता है तो इसमें एक और चुट रहा है सोरी वो है वाइटल साइड को हम अगे कार्डिनल साइड भी बोलते हैं क्योंकि यह का डियल का फिजिजुलोजिकल स्टेटस बताता है विकॉज इट रिप्रेजेंटस फिजुलोजिक स्टेटस कर्दाद कर चंब्लड सांइ वाइटल साइन को उसमें इंक्लूड करते था क्यूंकि हम्मारा फीजियोलोजीकल स्टेटस थो क्तिंगे वल्हें हिस्त एक देखते हैं It is the degree The degree of heat maintained By the body यानी हमारा जो body जितने temperature को maintain कर सकता है ठीक है? उसको हम लोग temperature कहते है यह क्या होता है? It is the balance between the heat reduced And heat produced by the body यह क्या कzinho करते है? हम लोग heat को loss करते है कुछ heat को produce करते है heat produce करते है अगर हम अपने body में heat को produce किये है तो उसे thermogenesis कहते हैं और heat को loss कर दिए तो उसे thermolysis बोलते हैं ठीक है तो temperature नापते किसे हैं हम लोग तो temperature नापने के लिए thermometer आता है thermometer यह instrument है ठीक है यह device से जिससे हम लोग नापते हैं अब क्या है कि body temperature को हम लोग दो प्रकार से नापते हैं ठीक है दो प्रकार उसका है का टेंप्रेचर यानि हमारा जो इंटर्डर फिजोलोजी है इंटर्डर जो पार्ड है इसको इंडिकेट करता है यह इंटर्डर्लिजोडforme करता है यह हमेसा कॉंस्टेंट रहता है तोगे 37 7 degrees Celsius होना चाहिए normal अगर हम देखे अपना का थेमपरेचर यह क्या होगा यह Architect cat a keto होंद कि उसके अनुसार हमारा सब्चना सब्सक्राइब के ऊपरेचर चींड था खाता है उसके आनुसार हमारी सभी टेंपरेचर तुटॉट सैल्सने manageable thanks falls in response to the environment यानि हमारे इंवर्मेंट में कैसा जैसे बारिस हो रहा है ठंधा मौसम है तो ठंडा रहेगा हमारा बाड़ी गर्मी का मौसम यानि एदम गर्मी गर्मी लगेगा हम लोग उस्ते मलग टेंपरेचर रहेगा तो यह हमारे इंटर्नल फीजियो लाज़ी को इंडिकेट नहीं करता है ठिके तो टेंपरेचर के बारे में बताएं फरकार का होता है और चायो कोके टेंपरेचर को एफेक्ट करते हैं और हीर्व हेशा ह on से इस्ट्रेस हो जाएगा इस से ही साट इस डबल इस अब क्या होग टेमपरेचरोट को नापने के लिए थर्मोमीटर का यूज़ करते हैं फ़ोर्ट वन हैं टिंपेनिक थर्मोमीटर ठीक है तो क्या है यहां पे कि हम लोग देख रहे हैं कि पहला है ग्लास थर्मोमीटर तो ग्लास थर्मोमीटर में क्या है यह ग्लास का बना हुता है यानि कि क्या माउट से भी हम लोग टेंपरेचर ले सकते हैं औरली ड्रेक्टल हो गया जो नाइटल एरिया फिर होगे एक्जिलरी यानि हमारे बाजू है वहां पर हम लेते हैं टेंपरेचर ग्लास थर्मोमीटर से लगवग 2-8 मिनट में ही एक्यूरेट रिजल्ट आ जाता ह यानि हम लोग अपना बोडी का टेंपरेचर पता चल जाएगा 2-8 मिनट में दूसरा है इलेक्ट्रोनिक थर्मोमीटर तो यह भी नॉर्मल वैसे हैं कि औरल एक्जिलरी रेक्टल यहीं टेंपरेचर को नापने के लिए हम लोग यूज करते हैं औरल एक्जिलरी रेक्टल तीनों चीज याद कर लीजिए यहीं तीनों का हम लोग टेंपरेचर नापने के लिए अलग अलग तरह का थर्मामीटर यूज में ला रहे हैं ठीक हैं यह जो इलेक्ट्रोनिक थर्मामीटर है वह दो मिनट से लेके 30 सेकंड तक हमारा जो है क्यूरेट रीडिंग दे देग फिर डिस्पोजेबल थर्मामीटर यानि कि एक केमिकल थर्मामीटर है इसमें कुछ चैमिकल होते हैं जो कि जितने स्पेसपीक टेंपरेचर वहाँ पर फेक्स है कि ता टेंपरेचर आएगा उसके बाद उसका कलर चेंज हो जायेगा उसके बाद उसको हम लोग दुबारा योज में नहीं ला सकते हैं यानि कि वह दिस्पोजेबल है उसको फेकना पड़ेगा यह कितना है कि बहुत ही कम टाइम में हम लोगों को टेंप्रेचर बता देता है जो कि वन मिनिट है ठीक है 60 सेकेंड में यह हम लोगों को रिजल्ट दे देगा डिस्पोजेबल इसे जोथा है हमारा इंपनिक थर्मोमिटर का यूज करते हैं तो देखें यहां पर है ना इसके कान में लगाया हुआ है यह नहीं क्या है कि यह किफिज में कि थींपैनिक फ़र्मोमीटर भो दो से टीन सेकंद में क्यूरेट लीडिंग दे देता हैं उसके बाद क्या है कि हमारे नार्मल बॉडी temperature कितना है ठीक है एडॉल् faces अगर हम नौप temperature को नापते हैं तो उसमें celsius में लें तो 37 degree celsius और Fahrenheit में लें तो 98.6 Fahrenheit आता है ठीक है 98.6 Fahrenheit और 37 degrees Celsius और अगर रेक्टल देखें तो 37.6 degrees Celsius और Fahrenheit में देखें तो 99.6 degrees Celsius तो 37.6 और 99.6 अगर हमारे एक्जिलरी में देखें तो उसमें क्या है कि 36.5 और 97.6 हो गया ठीक है तो यह temperature जो है एक्जिलरी का है और यह रेक्टल का हुआ और यह हमारा ठीक है तो यह हमारा क्या होता है कि देखिए यहां पर सबसे ज्यादा तो इसी का है न अगर और हेक्टल का देखे तो सबसे ज्यादा राकर का है और सबसे कम जो है हमारा वह तो हमारा यह कहा है ठीक है तो ऐसी कम हुआ 37.3Uh और फैरेन्हाइट में देखे तो 97.6 तो राक्टल सबसे ज्यादा है 37.6 डिगरी तेलसेट और 99.6 फैरेन्हाइट ए ठीक है और अगर हम लोगों को क्या करना है किसलिसियस में दिया हुआ है टेमप्रेजर ठीक है और फार्मूला है यहां पर फैरन हाइट में निकालना है तो 9.9 लाइन बाइफ इंटू क्या होता है कि celsius में जितना दिया है यानि 15 डिगरी celsius है तो 9 बाइफ इंटू 15 ठीक है फ्लस 32 तो इससे हम लोग fahrenheit में convert कर लेंगे अगर हम लोग लोगा fahrenheit में दिया हुआ है और celsius में convert करना है तो क्या हो जागा 5 by 9 इन प्रैकेट में क्या है F minus 32 इतना करेंगे तो हमारा आ जाएगा ठीक है अब हम लोग temperature में ही देखेंगे fever का condition यानि कि अगर fever रहता है किसी भी person को तो उसे बोलते हैं और body temperature अगर नॉर्मल से ज्यादा चला जाए तो उसे हम लोग hyperthermia कहते हैं या फिर फिवर बोलते हैं फिवर भी 4-5 category में डिवाइड होता है ठीक है पहला है low grade fever जिसमें 37.1 degree Celsius से ज्यादा होना चाहिए और 38.2 degree Celsius से कम होना चाहिए और high grade fever में 38.2 degree Celsius से ज्यादा होना चाहिए और hyperpirexia का situation में क्या होता है कि 40 degree Celsius से ज्यादा होना चाहिए और जो intermittent fever है इसमें क्या आता है कि alternate febrile episodes with periods of normal temperature यानि एक बार क्या हुआ कि आपका normal body temperature हो गया और एक दम तेज फीवर हो गया तो उसी को कहा है intermittent यानि constant नहीं रहेगा irregular रहेगा यानि एक बार बहुत ज्यादा तो एक बार एक दम normal intermittent fever में क्या होता है कि इसमें continuously आपको fever है यानि दिन रात आपको fever है लेकिन कम कभी ज्यादा normal कभी नहीं हो रहा है लेकिन intermittent और इसमें यहीं फार्थ है कि intermittent fever में एक बार normal body temperature हो जाता है और intermittent में क्या होता है कि continuous एक दम हम लोगो दिन रात regularly fever रहेगा लेकिन कभी थोड़ा कम हो जाएगा कभी ज्यादा हो जाएगा लेकिन normal नहीं होगा पूरी तरह से ठीक है तो next वीडियो में आगे मैं बताऊंगे इसके बारे में अगर किसी इसमें प्राब्लम हो कहीं पर भी तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें स्टे सेफ इस्टे हल्दी थेंक्यो